Hello skill guruji member, कल के डेट में pakistan vs West Indies का बीच में 3rd T20 match खेला जाना है। देखो पहला टी ट्वेंटी मैच बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार गया था, सेकंड टी ट्वेंटी मैच धमाकेदार गया बट उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा। मतलब जैसे मान के चलो कि 100 कॉन्टेस्ट आपने जीता होगा तो उसमें से आपने 80 विन करा होगा, बाकी 20 हार गए होंगे, ऐसा कुछ सिचुएशन होगा आपके साथ। बाकी फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच में आपने अगर 100 लगाया होगा तो 100 में से 100 आपने विन करा होगा। अगर आपने हेड टू हेड खेला होगा या 3 भी खेला होगा तो फिर आप इजीली जीत गए होगे। बाकी सेकंड थोड़ा क्या था ना कि देखो यार कि कैप्टनसी को लेके थोड़ा कैप्टन हम शाहीन अफरीदी को सोच रहे थे कि यार कि शाहीन अफरीदी को बना दिया जाए। हालांकि वाइस कैप्टन जो हमारे यहाँ से सेफर्ट थे उन्होंने अच्छा ही परफॉर्म करा बेसिकली। बाकी आपके अगर ऐसे बाबर होंगे, बहुत सारे के कैप्टन वाइस कैप्टन बाबर होंगे, तो कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का अच्छा खासा एडवांटेज हुआ जिसके वजह से हम लोगों ने विन करा। बाकी हमारे कैप्टन भी शादाब खान थे जिन्होंने रन स्कोर करे बट विकेट वगैरह नहीं मिला। 20 रन दिए थे, इकोनॉमी के भी थोड़े बहुत पॉइंट्स मिले होंगे आपको, तो वो तो बात की बात है। बाकी 3rd T20 match जो है, 3rd T20 match इसका मज़ेदार होने वाला है बहुत ज़्यादा। जैसा कि मैंने बोला था कि थोड़े बहुत जैकपॉट पे फोकस करेंगे, जैसे 1 करोड़ कैसे जीतने हैं, 6 करोड़ का पोर्ट, पोर्ट है, ठीक है ना मेरे भाई, 6 करोड़ का पॉट ओपन है, जिसमें से फर्स्ट प्राइज भाई यहाँ से 20 लाख का होगा I think, ठीक है, 6 या 7 करोड़ का पोर्ट ओपन होने वाला है। तो सिंपल समझो कुबेरा फैंटेसी डाउनलोड करो अभी, ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। कुबेरा फैंटेसी पे क्या करने हैं आपको, डुओ मोड खेलने हैं। जैसे पहला मैच में तो रिजवान थे तो इजीली हम लोगों ने विन करा, सेकंड मैच में भी हमारे शादाब खान थे। अब आपका ओपोनेंट अगर बाबर आजम को लेकर रखा होगा तो आप तो विन किए होंगे, बट उसके जगह पर किसी और खिलाड़ी को ले रखा होगा तो फिर आप जीते नहीं होगे, क्योंकि यहाँ से रिजवान ने भी कैचेस वगैरह ले लिए थे, स्कोर भी अच्छा कर दिया था। बाकी वसीम का बात करें तो उन्होंने भी 2 विकेट ले लिया था, नवाज का बात करें तो उन्होंने भी 2 विकेट ले लिया था। तो इसके कंडीशन में अगर आपके ओपोनेंट बाबर होंगे और मैक्सिमम चांस में आपके ओपोनेंट बाबर ही होंगे, क्योंकि पहला मैचेज में उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं करा, दूसरा मैचेज में भी सेम कंडीशन था। और मैंने बोला भी था कि बाबर को हटा के किसी एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ आप जाओगे तो आपको अच्छा एडवांटेज मिलेगा। तो आप पिछला वीडियो भी जाके देख सकते हो, सारी चीज़ें यार बिल्कुल साफ तरीका से मैं बताता हूँ। देखो बेसिकली आप यहाँ पे आए हो ना तो सीखने पे बिलीव रखो, क्योंकि मैं तुमको सिखाता हूँ, ठीक है। जब आप सीखते हो तो खुद ब खुद आप जीतना स्टार्ट कर देते हो, तो फिर आप वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो सारी चीज़ें आप सीख जाओगे। तो सीखने पे बिलीव रखो, जीतना तो लगभग कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। pakistan की तरफ से देखते हैं तो रिजवान, बाबर आजम, फखर जमा, हैदर अली, इफ्तिखार अहमद, आसिफ अली, शादाब खान, नवाज, हरीस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी और यहाँ से वसीम होने वाले हैं। ये ग्यारह खेलते हुए नजर आएंगे। जैसा कि मैंने बोला था, देखो हाइडन का वापसी हुआ था पिछले मैच में, अब 3rd T20 match में डेरेन ब्रावो का भी वापसी होने वाला है ब्रॉक्स के जगह पर, क्योंकि यहाँ से ब्रॉक्स कुछ अच्छा कर नहीं रहे हैं तो डेरेन ब्रावो को खेलना चाहिए यार, क्योंकि उनसे तो बेहतरीन ही खिलाड़ी हैं। तो वेस्ट इंडीज की तरफ से Shai Hope, Brandon King, Darren Bravo, Nicholas Pooran, Powell, यहाँ से सेफर्ट, स्मिथ, भाई ओडियन स्मिथ अच्छा कर रहे हैं। पहला मैच में जैसे प्रेशर था इनके ऊपर, स्ट्रगल कर रहे थे, सेकंड मैच में भाई इन्होंने अच्छा परफॉर्म करा, दो विकेट भी लिया था और कुछ छक्के चौके भी जरे थे, ठीक है। डोमिनिक डो, यहाँ से भाई डोमिनिक हैं और यहाँ से भाई अकील हुसैन के साथ अटैक करवाया गया था और कितना खतरनाक अटैक करा था इन्होंने आपको पता ही होगा, क्योंकि एकदम से दाबे रखा था pakistan को। सो डेट जीतते जीतते वेस्ट इंडीज हार गई, नौ रन से हारी थी यहाँ से वेस्ट इंडीज, बट थोड़ा सा अगर पुश कर देते, शाहीन अफरीदी का क्या खतरनाक बॉलिंग था एंड ऑफ द मोमेंट, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो हाइडन है और यहाँ से ओसाने थॉमस है, तो बहुत ही खतरनाक बॉलिंग कराए थे लास्ट मोमेंट पे, जो दो तीन विकेट चटका दिए ना लास्ट मोमेंट पे, वही बना एक एक्स फैक्टर जो कि pakistan को विन करवा दिया और यहाँ से नौ रन से हार गई भाई यहाँ से वेस्ट इंडीज, इस बात का ध्यान रखिएगा। और सारी चीज़ें वही सेम, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं, वेदर कोई भी बारिश होने के चांसेस नहीं है, बैटिंग फ्रेंडली पिच है। नेशनल स्टेडियम कराची में मैच खेला जाना है, कल के डेट में उन्नीस तारीख को मैच है। अब batsman versus batsman, bowler versus bowler, comparison करवाते करवाते थक गए, सेम कंपेरिजन है, किसी भी वीडियो में देख लोगे आप। मैं तो बोलूँगा फर्स्ट टी ट्वेंटी का मैचेस का वीडियो जो मैंने अपलोड कर रखा है उसको जाके देख लो, कंपेरिजन वगैरह मैंने वहाँ पे अच्छे से कराई है, क्योंकि बार बार अब देखो दो मैचेस आपने देख लिया भाई, अब सारी चीज़ें मैं रटवाऊंगा नहीं, जैसा कि मैंने बताया है कि आपको कि आप सीखने पे बिलीव रखो, जितना खुद ब खुद सीख, जितना खुद ब खुद स्टार्ट कर दोगे आप, तो सीखोगे नहीं तो जीतोगे कैसे, ठीक है। तो सीखना बंद तो जीतना बंद, तो सीखने पे बिलीव रखो। बार बार मैं एक चीज़ नहीं दोहराता हूँ और रिकॉर्ड्स वगैरह पे मैं काम नहीं करता हूँ, क्योंकि दो मैचेज आपने देख लिया अच्छे से किस प्लेयर ने कैसा खेला। अब एक चीज़ फोकस करना कि बाबर आजम दो मैच से स्ट्रगल कर रहे हैं, ठीक है, तो बाबर आजम बनेंगे आपके लिए एक्स फैक्टर, ठीक है। जैसे अकील हुसैन हमेशा से अच्छा कर रहे हैं और हमेशा से अच्छा करते हैं, ये बनेंगे आपके लिए एक्स फैक्टर। जो हरिस रऊफ, ठीक है, अच्छा बॉलिंग कराते हैं, नॉन फोकस्ड प्लेयर है, सबका फोकस यहाँ से भाई, यहाँ से वसीम और शाहीन अफरीदी का ऊपर है, तो हरिस रऊफ आपके, आपके लिए बनेंगे एक्स फैक्टर। और बात करें नवाज तो हमेशा से एक्स फैक्टर रहेंगे ही, थोड़ा बहुत डाउन हो गया है शादाब खान का सिलेक्शन रेट, क्योंकि पिछले मैच में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करा था इन्होंने। शादाब खान बनेंगे आपके लिए एक्स फैक्टर। आसिफ अली बहुत ही खतरनाक मारते हैं, बट फोकस बिल्कुल हट गया है। दो मैच में शायद मौका मिला, दोनों मैच में उतना खास नहीं करा इन्होंने। सेकंड मैच में तो यहाँ से सेफर्ट ने विकेट ले लिया था इनका, बट आसिफ अली आपके लिए बनेंगे एक्स फैक्टर। देखो मान के चलते किसी भी एक बॉलर को मार पड़ जाता है, इफ्तिकार अहमद अगर बॉलिंग करा लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट ये विकेट लेंगे, दो ओवर भी करवा लेते हैं तो इक्का दुक्का विकेट लेके जाएंगे इफ्तिकार अहमद। और पांचवें नंबर पे आते हैं भाई, बहुत गंदा पोजीशन नहीं है पांचवें नंबर, तीन चार विकेट तो गिर नहीं जाते हैं टी ट्वेंटी मैचेज में, जैसा कि पहला मैच दूसरा मैच में गिरा। सो डेट अगर गिरता है तो इफ्तिकार अहमद बनेंगे आपके लिए एक्स फैक्टर। तो ये सारे जितने भी मैंने नाम बताए ये बड़े कॉन्टेस्ट, जैसा कि मैंने बताया आपको कि छः करोड़ का या सात करोड़ का पोर्ट ओपन होने वाला है, जिस कंडीशन में आप कुछ बड़ा करना है, आपको कुछ बड़ा करना है तो आपको बड़ा रिस्क लेना होगा। तो जितने भी मैंने प्लेयर बताई है उसको कंबाइंड करके आपको टीम बनाने होंगे। बाकी मैं जो टीम दूंगा, ये जो आप टीम देख रहे हो, ठीक है, ये तीन तीन चार एक का कॉम्बिनेशन होने वाला है। तीन बॉलर, तीन ऑलराउंडर, चार यहाँ से बैट्समैन, एक विकेट कीपर। ऐसा मैं कर दूंगा कि यहाँ से तीन, यहाँ से बॉल, तीन, तीन यहाँ से बैट्समैन और चार मैं बॉलर कर दूँ, ठीक है। वो कंडीशन के अकॉर्डिंग आप देखते रहो, सारी चीज़ें मैं फिट करता हूँ। देखो पहले तो जो अच्छे अच्छे ऑलराउंडर है उनको रख लेते हैं, ठीक है। pakistan के तरफ से चलो भाई शादाब खान हो गए, ठीक है, कहीं भी कोई भी दिक्कत, अच्छे है, अच्छे बॉलर हैं, अच्छे बैट्समैन हैं, ठीक है। और भाई यहाँ से मोहम्मद नवाज जो कि अच्छे खासे विकेट निकाल के आपको देने वाले हैं। और यहाँ से रोमारियो शेफर्ड जो कि west indies के तरफ से ऑलराउंडर का पोजीशन निभा रहे हैं, ठीक है। अब तीन के तीन जो बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ ऑलराउंडर है उनको हम लोगों ने अपने सेलेक्ट कर रहा है। जैसा कि मैंने बताया कि जीएल में, ग्रैंड लीग में आप यहाँ से भाई इफ्तिकार अहमद के साथ भी जा सकते हो। इफ्तिकार अहमद भाई बेहतरीन खिलाड़ी बन सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए बॉलिंग सेक्शन में आते हैं, क्योंकि हमें हेड टू हेड के लिए बना रहा हूँ भाई, पहले बता रहे हैं हेड टू हेड और थ्री we के लिए हम टीम बना रहे हैं, ठीक है। तो शाहीन शाह अफरीदी हो गए आपके लिए बेहतरीन पिक, ठीक है। कहीं भी कोई भी दिक्कत दिक्कत होगा तो बता देना, ठीक है। अगर आप यहाँ से वसीम के साथ जाओगे, ठीक है, तो बैट्समैन सेक्शन में आपको एक बैट्समैन हटाने होंगे। अगर आप वसीम के साथ नहीं जाओगे, ठीक है, एक अकील हुसैन को ले लेते हो और ओसाने थॉमस को रख लेते हो अपने टीम में, ठीक है, तो उस कंडीशन में भाई क्या होगा कि आप एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाओगे। बट मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको वसीम के साथ जाने हैं, ठीक है, वसीम को अपने टीम में आपको रखने हैं। तो एक बैट्समैन इधर से डाउन करते हैं। चलो बाबर हो गए, रिजवान बैट्समैन सेक्शन से हो गए, यहाँ से हैदर अली हो गए, और यहाँ से अगर ब्रावो खेलते हैं तो ब्रावो को रख लेना, डेरेन ब्रावो को नहीं तो इनके जगह पे अगर ब्रावो नहीं खेलते हैं तो रॉबिन पॉवेल को रख लेना अपने टीम में, ठीक है। दो ऑप्शन मैं बता दिया बैट्समैन सेक्शन से। अगर डेरेन ब्रावो खेलते हैं तो डेरेन ब्रावो को अपने टीम में आपको रखने हैं, अगर नहीं खेलते हैं तो यहाँ से रॉबिन पॉवेल को अपने टीम में आपको रख लेना है, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। अब एक प्लेयर जो है बड़ा मिसिंग है, वो फ़खर जमा है, ठीक है। अब फ़खर जमा को लेना इसलिए कंफर्म नहीं समझते कि वो फ़खर जमा से ज़्यादा यहाँ से पॉइंट्स वसीम दे सकते हैं। सो that जैसे कि जैसा कि मैंने बताया कि अगर आप वसीम को हटा के फ़खर जमा को लोगे तो ऐसा भी हो सकता है कि आप यहाँ से फ़खर जमा को बैट्समैन सेक्शन में रख लो। तो दो कॉम्बिनेशन है, फ़खर जमा को हटा के वसीम को रख लेना एक टीम में, एक टीम में फ़खर जमा को रखना, वसीम को हटा देना। दो टीम बन गया परफेक्ट तरीके से, बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है। अब बात आती है कैप्टन और वाइस कैप्टनसी की, ठीक है। पहले अगर pakistan खेलने आती है उस कंडीशन में कैप्टन बनाने आपको शादाब खान को, ठीक है। शादाब खान आपके कैप्टन नहीं है, किसी और को मत बनाना, ठीक है। अगर पहले west indies आती है खेलने के लिए तो उस कंडीशन में आपको शाहीन शाह अफरीदी, ठीक है, शाहीन शाह अफरीदी को कैप्टन बना देने हैं। एक्स फैक्टर कौन से होंगे? हारिस रऊफ होंगे, शादाब खान होंगे, आसिफ अली, इफ्तिखार अहमद, इधर से अकील हुसैन रहेंगे और यहाँ से रोमियो सेफर्ट, ठीक है। ये सब जो है एक्स फैक्टर होंगे, ये ग्रैंड लीग में आपके लिए अच्छे करके देंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। पहले अगर pakistan आता है खेलने, शादाब खान कैप्टन, वाइस कैप्टन आप जो है बना देना एक, जैसे कि नवाज को भी बना सकते हो, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं है अगर पहले खेलने आती है pakistan, ठीक है। वाइस कैप्टन, चलो यार वाइस कैप्टन नवाज को भी बना देना, या इधर से ऊपर से आप जो है बाबर आजम जैसे कि कंसस होकर खेलने वाले वाइस कैप्टन आप बाबर को भी बना सकते हो। चलो तो कंफर्म करते हैं, अगर पहले pakistan खेलने आती है तो कैप्टन हमारे शादाब खान, वाइस कैप्टन हमारे बाबर आजम रहेंगे। बट वही बात करें अगर पहले west indies आती है खेलने तो शाहीन शाह अफरीदी हमारे कैप्टन रहेंगे, बाबर आजम या रिजवान को आप वाइस कैप्टन बना देना, समझ रहे हैं। कहीं भी कोई भी दिक्कत दिक्कत नहीं होनी चाहिए। pakistan पहले खेलने आती है तो शादाब के, शादाब कैप्टन रहेंगे, वाइस कैप्टन बाबर आजम रहेंगे। अगर west indies पहले खेलने आती है तो शाहीन शाह अफरीदी हमारे कैप्टन और वाइस कैप्टन या तो रिजवान बाबर दोनों के साथ किसी में कि, किसी को भी आप बना सकते हो, कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली आपके साथ। देखो जो भी कॉम्बिनेशन मैंने बताया वो परफेक्ट है, आप देख सकते हो एक बारी। कुछ भी पसंद आया होगा तो एक लाइक करना, एक लाइक के लिए मरता है तुम्हारा भाई, ठीक है। तुमसे कुछ नहीं चाहिए, बस कुबेरा फैंटेसी डाउनलोड कर लो, ठीक है। एक छोटा अमाउंट, ठीक है, ट्राई करो। सिर्फ डुओ मोड, क्विंटो मोड और गेम चेंजर मोड है, मैं फिर से एक्सप्लेन करके वीडियो बना दूंगा, क्योंकि कुछ लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा है कि फ़ायदा कैसे उठाने है, तो समझ नहीं रहे हैं तो उनको दिक्कत हो रही है, रजिस्टर्ड करके छोड़ दे रहे हैं। खेलो यार, खेलना स्टार्ट करो, क्योंकि डुओ मोड और गेम चेंजर मोड का जो एडवांटेज है ना वो कहीं नहीं मिलेगा। चुपके से डाउनलोड करो और चुपके चुपके भाई पैसे निकालते रहो यहाँ से। मैं तो यही बोल, बोलूँगा, एक बार नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट चेकआउट करो, ज्वाइन करो और एक छोटा सा डिपॉजिट ले लेना कुबेरा फैंटेसी पे, ठीक है। Bye, best of luck.
नेक्स्ट वीडियो एक हटके होने वाला है हमारे सेक्टर से, अभी मैं रिकॉर्ड करूंगा और हो सके तो नाइट तक मैं अपलोड कर दूंगा, तो देखना वो, क्योंकि यार जब आपके साथ स्कैम होता है ना किसी तरीके से तो मुझसे रहा नहीं जा सकता। और कुछ हमारे सेक्टर के ही जो dream11 के प्रेडिक्शन देते हैं या वीडियोज़ बनाते हैं, वही लोग उस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं अंधाधुन, तो मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, आप देख लेना, ठीक है। Bye, best of luck, take care, अपना ख्याल रखिएगा।